ऊपर से प्रेशर और नीचे से गर्मी। तो हमारे यहाँ एक से एक प्रेशर डालने वाला मशीन और एक से एक गर्म करने वाला मशीन, सबके घर में बनेगा पेट्रोल। आज अवसादी चट्टान जहाँ पाया जाता है, वहाँ जब ये बहुत ज्यादा तापमान से गल जाता है तो गाढ़ा चिपचिपा पदार्थ बना देता है। आप माढ़ देखें चावल का, सेम वैसा ही क्या निकलता है, पेट्रोलियम। एकदम माढ़ के जैसा क्या निकलता है, पेट्रोलियम निकलता है। उस पेट्रोलियम को फिर हमको क्या करना पड़ता है, छानना पड़ता है। क्या करना पड़ेगा, छानना पड़ेगा। पेट्रोलियम की रिफाइनरी में भेजनी पड़ेगी। अब बिहार का एग्जाम दे रहे हैं तो बिहार के बरौनी में है पेट्रोलियम शोधन कारखाना, बरौनी। उत्तर प्रदेश के मथुरा, मध्य प्रदेश के बीना, उड़ीसा के पारादीप, उड़ीसा में कहाँ है पारादीप, आंध्र प्रदेश में विशाखापट्टनम, तो ये जामनगर गुजरात वगैरह में तो कई सारे तेल शोधन क्या है, कारखाने हैं। तेल शोधन कारखाने में तेल को साफ करने के लिए, पेट्रोलियम से वापस शुद्ध पेट्रोल बनाने के लिए हम आसवन विधि का कि विपरीत आसवन, हाँ आसवन विधि बोलते, प्रभाजी आसवन, बकलोल सब दो गो ऑप्शन देंगे तो एक को ठेका देगी सही सर। कौन सा आसवन, प्रभाजी आसवन। फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन, कौन सा डिस्टिलेशन, फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन। प्रभाजी आसवन का प्रयोग किया जाता है। बिहार के किस जगह पर ये आसवन तेल शोधन कारखाना, बरौनी। पेट्रोलियम जो होता है वो कैसे चट्टानों से निकलता है, अवसादी चट्टानों से निकलता है। इसे निकालने के लिए ज्यादातर पेट्रोलियम समुद्र के नीचे निकाले जाते हैं, क्योंकि समुद्र के पास जितने जीव जंतु मर के नीचे जाते हैं उनके ऊपर बालू वगैरह ढक जाता है और बहुत ज्यादा प्रेशर। देखिए जब आप किसी चीज को गर्म करते हैं तो वो उतना अच्छा से नहीं गलेगा जितना गर्म के साथ साथ प्रेशर डालिएगा उतना अच्छा से। जैसे आप कड़ाही में अगर आप दाल बनाइए तो वो भी उतना ही गर्मी, अब बगल के चूल्हा में कुकर में दाल बनाइए, तगड़ा कौन होगा, एकदम अंदर तक धहका देता है, समझ में कि नहीं, अंदर अंदर तक पूरा गला देता है। तो प्रेशर का रहना जरूरी है। तो समुद्र के नीचे जब कोई जीव मरता है तो उसके ऊपर पूरे समुद्र का क्या पड़ता है, प्रेशर पड़ता है। ऐसे आदमी मर के ऊपर रहेगा तो दो खांची माटी डाल देगा कोई, इससे ई प्रेशर में क्या होने वाला है। और सोचिए समुंदर का प्रेशर कितना तगड़ा है, और वो प्रेशर, और नीचे जाइएगा तो गर्मी, तो ऊपर से प्रेशर और नीचे से गर्मी, या तो बनेगा कोयला या तो बनेगा पेट्रोलियम। अब पूरी तरह खत्म होकर धुआं दे दिया तो उसी को कहेंगे गैस। तो या गैस बने या पेट्रोलियम बने या कुछ भी बने, ये बनना फिक्स है, एकदम तय है, लेकिन इसमें काफी लंबा समय लगता है। किसी को कोई दिक्कत नहीं है। आगे बढ़े। अवसादी चट्टान से क्या होता है, प्रभाजी आसवन। रे इसको डिलीट करो तो कर आएगी मेरा नंबर है, कॉल करो, डिलीट मारो उसको। आ, बताओ। अरे बेवकूफ, वहां जो नाम लिखा रहता है कोई जरूरी थोड़ी है कि वो वही आदमी है, नहीं समझे, सबको यूं चैन नहीं है। आगे बढ़ जाते हैं। देखिए ये अलग अलग टेम्परेचर पे होते हैं, टाइमिंग पे होते हैं डिपेंड, कोई फिक्स हार्ड एंड रूल नहीं है, क्योंकि अगर पता चल गया कि कितना प्रेशर पे बनेगा, कितना टेम्परेचर पे बनेगा, तो हमारे यहाँ एक से एक प्रेशर डालने वाला मशीन एक से एक गर्म करने वाला मशीन, सबके घर में बनेगा पेट्रोल। समझ में आ गया कि नहीं आ गया? और टोटी बाहर टांग देगा। कैसे लिखता है? टू लेट, वैसे लिखेगा टू पेट्रोल, टांग देगा। चलिए अब आगे समझते हैं। पेट्रोलियम जो बनता है गाढ़ा होता है, प्रभाजी आसवन से पेट्रोल बनेगा, डीजल बनेगा, केरोसिन तेल बनेगा। पेट्रोल हम उस गाड़ियों में डालते हैं जिनको हमें बहुत स्मूथ चलना होता है। क्या चलना पड़ता है? स्मूथ। और डीजल उसमें जानते हैं जिसको बहुत हैवी लोड खींचना होता है। कभी पेट्रोल पर ट्रेन चलिए नहीं पाई, डीजल पे चल, डीजल इंजन में पावर ज्यादा, और जहां पावर कम चाहिए वहां पेट्रोल, और नहीं तो केरोसिन तेल। जहाज में है केरोसिन तेल, केरोसिन एक अलग टाइप का केरोसिन है, थोड़ा अच्छा रिफाइंड होता है वहां।